हेल्लो फ्यूर्स, स्वागत है अब सभी के बेस्ट मुईस पो यू पे आज में एक स्पेनर करूंगा तेलस पाउंडर क्रीप डेमोन नाइट ये एक अमेरिकन होरर फेंडरसी मुवी है जो रिलीस वा था नाइंटी नाइटी फाइप में और इस मुवी की I am deaf rating a 6.7 out of 10 So now don't any further delay, let's start the video तो मुवी की starting में एक अरत को दिखा जाता है जिसके सरीर पे खुन लगा हुआ होता है और वो फोन पे किसे से बात कर रही होती है और जिससे बात करती है उससे बो बताती है की उसनी उससे मार दाला है जिससे पता चलता है कि इस ओरत ने साइथ अपनी पती का खूल कर दिया है और वो अपनी बॉफ्रिन के साथ बात कर रही है इसके बाद बो आरत बात तप पें आहाती है अपनी बोड़ी को साफ करने के लिए तभी बेस्पेन में एक बोड़ी दिखाए देता है है कि यहां एक मूवी की शुटिंग चल रहा है और इस फिल्म का डारेक्टर होटा है क्रिप के पर अभी जिन लोगों ने टेलसफंदा क्रिप टीवी सिरिस नहीं देखी है उन्हें में बता दू कि टेलसफंदा क्रिप ओरिजिनल एक अमेरिगन टीवी सिरिस था जिसके साथ सीजन्स थे जो की 1989 से लेकर 1996 तक टेलिविशन में ब्राटकस्ट किया गया था ये एक हरर एंथेलोजी सीरिस था जहां हर एपिसोड पे अलग-अलग कहानी दिखा जाता था और उन कहानी को ये क्रिप किपर ओडियंस को कहता था उसी सीरिस्ट पे बेस्ट ये मूवी है सेम टाइटल के साथ तो ये था इस मूवी की कॉंसेट का डिटेल्स तो अब मूवी में आगे बरते हैं इसके बाद क्रिप किपर ओडियंस यानी हमरी तरफ देखकर टेल्स फाउंडर क्रिप की कॉमिक बूप को खोलता है और उसमें जो कहानी है उसे क्रिप कीपर नाम देता है डेवन नाइट जो की मूवी का टाइटल भी है इसके बाद ये कहानी स्टार्ट होता है ये कहानी स्टार्ट होता है न्यू मेक्सिको की एक हाइवे पे रात को जहां फ्रेंक ब्रेकर नाम की एक आदमी को डिखा जाता है जो की कार से भाग रहा होता है क्योंकि एक आदमी उसका पीछा कर रहा होता है जब फ्रेंग देखते है कि वो आदमी उसका पीछा नहीं चो रहा है तो वो अपनी कार सीधा सरक के बीच रोक कर उस आदमी की कार पे गुली चलाता है जिससे उस आदमी की कार पे आख लग जाता है पर फिर भी वो हसते हुए बिना कार रोके आगे बरता रहता है इससे पहले वो फ्रेंग की कार को तक्र मारता फ्रेंग कार से निकल जाता है और फिर उस आदमी की कार सीधा फ्रेंग की कार से तक्रा कर बलस्ट हो जाता है इसके बद फ्रेंग रोट के पास एक कैफी में जाता है जहाँ वो एक कार छोड़ी करने की कोशिश करता है तब ही वहाँ एक चोटा लरका आता है और वो फ्रेंग को देखकर अपने डैट को बलाता है फिर फ्रेंक वहाँ से भाग जाता है और वही पास में फ्रेंक को एक सरावी बुरा आदमी दिखा देता है जिसका नाम होता है विली फ्रेंक विली को राद गुजानने के लिए जगा पूछता है तो विली फ्रेंग को एक पुरनी सर्स में ले जाता है जो की अब एक बॉर्डिंग हाउस है जब फ्रेंग उस सर्स की तरब जाता है तभी फ्रेंग अपनी हाथ पे देखता है जहाँ पे साथ तरे बना हुआ होता है टेटू की तरह तभी एक तारा उसके हाथ में चमकते और किसी अजनेवी को रूम नहीं देती है पर फ्रेंग उसे एक्स्ट्रा केस देता है तो फ्रेंग को रूम दे देती है फ्रेंग पे अपना नाम स्मिट लिखता है क्यों वो हमें आगे पता चलेगा वहां एक पृस्तिदी भी होती हैних वहां आने वाले kuPlay के लिए उसका नाम होती है कॉडिलिया जिससे फ्रेंक बहुत एक्टरक्टिव लगती है वहां के वारकर जेरिलिन फ्रेंक को रूम दिखाती है और उसके लिए खाना भी बनाती है फिर दुसरी तरफ उस रोट पे दिखाता है जहां फ्रेंक और उस आदमी का कार ब्लस्ट फिर जब सेरिफ उस आदमी से पूछता है कि वो कौन है और वो बचा कैसे इस एक्सिलेंस है तो वो कहता है कि इन डोनों कार में से कार उसका था और एरबेक्स ने उसका जान बचाया है और वो एक आदमी का पिछा कर रहा था जो उसका सामान सोरी करेके फाग रहा था और अब उसे वो चामान बापस चाहिए डोनों सेरिफ उसकी बात मान जाता है और फिर डोनों सेरिफ उस आदमी को अपनी कार में लेकर फ्रेंक को धुनने निकल परता है। का लिया गया है क्योंकि उस पे छिथिया चुपा कर रखने का इलजाम लगता है। काफी पे काम करता है जहां से फ्रेंक ने कार चोरी करने की कोशिश किया था। तो सेरिफ ने उनसे पूछतास की जिसमें उसे आने में डेर हो गए। इसके बद कोडिला और रोस कमरे में जाते हैं मज़े करने के लिए। इससे एरिन की सक और जादा बर जाता है और वो सेरिफ को कॉल कर देता है। इसके बद दोनों सेरिफ और वो आदमी उस बोर्डिंग हाउस पे पहुच जाता है। और वो आदमी फ्रेंक को आरेंडिवा करता है। ये रेकर फ्रेंक चाकू उठाकर जेरिलिन की गले पे रख देता है। पर उस आदमी को पता था कि फ्रेंक ऐसा नहीं करेगा तो फ्रेंक जेरिलिन को छोर देता है। और फिर सेरिफ तपर फ्रेंक को हैंकफ कर देता है। फिर फ्रेंक की वालत को चेक करता है। पर फ्रेंग कहता है कि उसके पास कुछ नहीं है तो सेरिफ बॉब फ्रेंग की रूम में चेक कने जाता है पर उसे कुछ नहीं मिलता है पर उसे रोच और कॉडिला डूसर काउने में देख जाता है और उन्हें नीचे आने को कहता है इसके बाद जब सेरिफ तपर उस आदमे से पूछता है कि वो करता है क्या है तो वो बताता है कि वो कलक्षन एजनसी के लिए काम करता है और वो किम्ती समन कलक करता है अब से इस आदमे को कलक्टर केकर बुलाएंगे कलक्टर की बाते सुनकर विली कहता है कि उसे पता है कि वो छीस कहा है और वो टेबल की निशे से सावी को निकालता है जहां फ्रेंक ने उसे चुपाय था इसके बाद कलक्टर अपने बॉक्स में विली को बोचावी रखने को कहता है पर उस साभी के अंदर कुछ लाड रंग का लिक्विड होता है जिसे कलक्टर विली को निकाल कर फेकने को कहता है इसके बाद सिरिफ तपर कॉंट्र रूम में कॉल करके फ्रेंक का रेकॉर्ड शेक करने को कहता है जहां उसे पता लगता है कि फ्रेंक का असली नाम फ्रेंक नहीं है क्योंकि फ्रेंक ब्रेकर नाम का इंसान बहुत पहले ही मर चुका है और साथ में ये वी पता लगता है कि फ और फिर वो उसका सर उखार देता है, ये देखकर वहाँ सबी लोग डर जाते हैं, फिर फ्रेंक बॉप से हैंकाफ का चावी लेकर अपना हैंकाफ खुलता है, और फिर सीरा तपर की बोड़ी के पास जाकर वो चावी ले ले लेता है, फिर कलक्तर फ्रेंक को मानने ही बाला हो जिससे खुन निकलने लगता है जो कि हरे रंग का होता है जिससे ये पता चलता है कि कलक्टर कोई इनसान नहीं है फिर वो अपनी खुन जमिन पे गिरा देता है उसकी खुन से कई सरे डेमोनिक क्रेसर्स बन जाते हैं और फिर वो सारे क्रेसर्स अंदर खुश कर सब पर हमला क करने लगते हैं फिर फ्रेंक टपर की बोडी से उसका पिस्टॉल और गोली लेता है और सीधा उन क्रेसर्स के आखों पे मारता है जिससे कुछ क्रेसर्स मर जाते हैं इससे ये पता चलता है कि फ्रेंक पहले चही जानता है इन क्रेसर्स के बारे में और ये भी कि उन्हें मानन कैसे है इसके बाद रोज अपनी कान लेकर भागने का प्लैन बनाता है और कॉड़िला भी उसके साथ जाती है पर घर से बाहार निकलते ही उन पर एक क्रेसर हमना कर देता हैं रोज़ वापस अंदर आ जाता है पर कॉड़िला भाहर तो वेली बॉप से पिस्टो लेकर उसे बचाने की कोशिस करता है पर वो उस क्रेसर को मान नहीं पाता तो फ्रेंग वेली को क्रेसर की आखों पे मानने को कहता है और वेली ऐसा ही करता है और उस क्रेसर को मान गिराता है इसी दोरान उएली भी खायल हो जाता है यहां कॉडिला को एसास हो जाता है कि रोस उससे प्यार नहीं करता है बलकि उएली उससे प्यार करता है इसके बद फ्रेंग घर की सारे दर्वाजे और खिर्की पे उस साबी से कुछ लाल लिक्विट का द्रॉप गिला देता है जिससे सारे दर्वाजे और खिर्की पे एक सुरक से कबस बन जाता है जिसके अंदर वो कलक्टर या वो क्रेसर्स नहीं आ पाते है इसके बद सपलक फ्रेंग को इन सब सीजों के बारे में पूछता है कि क्या यह सब सेतान है तो वो कहता है कि उससे भी बुरा और फ्रेंग उन्हें ये भी कहता है कि उन्हें रोखने का सिफ दो ही रास्ता है एक फ्रेंक के पास जो चावी है उसके अंदर का खून और दूसरा किसी बिशीज जिससे उन सेतनों की आखों को ब्लास्ट कर सके यहाँ पता चलता है कि उस चावी के अंदर वो लाल रंगा लिक्वीड खून है पर किसका खून है यह आगे पता चलेगा दूसरी तरफ कलक्टर को अंदर जाने का रास्ता नहीं मिलता है तो वो अपना साइकिक पाउर से कोडिला को पोजस का लेता है फिर कोडिला की कमरे में वेली आता है जिसे कोडिला सिल्यूस करती है जो की कलक्टर करवा रहा होता है फिर निचे बाकी सब बाहर जाने का रास् करती है फिर फ्रेंग उस सावी को कोडिला की बोड़ी के उपर लगाने की कोशिस करता है पर कोडिला उस सावी को फ्रेंग की हाथ से गिरा देती है और सावी से खून गिरने लगता है तो एरिन जेरिलिन को चावी उठाने को कहती है फिर जेरिलिन सावी उठा कर एरिन को दे जब अडिला एटी एकशिश करती है तो, कौडिला एडिला की हाथ को तोर कर अलग कर देती है। और फिर वो चाबी को लेकर खिर्की से कलक्टर को देने जाती है पर, तब फ्रेंग पिस्टोल से कौडिला की सर पे गोली मारता है जिससे, उसकी आखे निकल आती है और वो उसकी आखों पे गोली मार के उससे मार देती है इसके बद ये लोग एरीन की हाथ पे बेनस लगा देते हैं ये सब देखकर रोज को लगता है कि वो चाबी कलक्टर को दे देने से उनकी मुसिबत खतम हो जाएगा तो वो फ्रेंक से वो चाबी लेने की कोशिश करता है पर फ्रेंक उसे पिस्टोल लिखा कर रोग देता है फ्रेंक सब को घर के अंदर ही रहने को कहता है पर कोई उसकी बात नहीं मानता और सब लोग इस सर्स की एक सुरंग की रस्ते से बाहर जाने का फैसला करता है और फ्रेंक को भी उनकी बात मानना परता है फिर जब यलोक सुरंग की डिवार को हतोरे से तो रहे होते है तो फ्रेंक को एक विजन दिखाए देता है जब जिजिस क्रिस की हातों पे कील मारा गया था जिजिस को एक्जिकुट करते समाए और वहाँ एक आदमी इसी सावी को लेकर भागने की कोशिस करता है जहां एक सैतान आता है और वो उस सावी को लेने की कोशिस करता है तबी जिजिस का खुन उस सैतान की हाथ के उपर गिरता है और उसकी हाथ जलने लगता है और कुछ खुन साभी के अंदर भी गिरता है इसके बाद सब्लोग सुरंग की रस्ते से जाते हैं और फ्रेंग सुरंग की खुले डिवार पे खुन का एक बून गिरा देता है ताकि सैतन ना खुश सके उली सब को लीट करता है क्योंकि उसे रस्ते के बारे में पता होता है जाते बग जेरी लिन को किसी बच्चे की आवाज सुनाए देता है और फिर वो आवाज का पिछा करके एक चोटे लगए के पास बहुत जाता है जिसका नाम होता है देनी और ये वही बच्चा है जो फ्रेंक को मिला था कैफी सब के बाहर तवी वहाँ डूसरी सुरंग की रस्ते से देनी की मौमर उसकी डैड आ जाता है जो की कॉडिलने की तरह सैतन बन चुका है फ्रेंक उन डोनों को पिस्टोल से मार देता है तवी वहाँ और भी सैतन आ जाता है रोज एक सौटगन से उन्हें सूट करता है जिससे एक कबस तूच जाता है फिर वहाँ और भी सैतन आ जाता है फिर ये लोग जल्दी से बापस खरके अंदर खुज जाते हैं और उसका कमंडिंग ओफिसर पुरी तरह से खायल होता है और वो मरने वाला होता है फिर वो ओफिसर वही चाबी निकालता है और अपना खुन उस साबी के अंदर भर देता है और फिर उस साबी को फ्रेंक की हाथों में थमा देता है जहां फ्रेंक को फिजन दिखाई देता है इन सब की शुरुआत की फिर फ्रेंक दर्थ से चिलाता है और उसकी हाथ पे तारे बन जाते है चाबी में बने हुए तारे से और फिर फ्रेंक को एक आवास सुने देता है जो बार बार एक ही सब कहता है यू आ डा वान इससे ये पता चलता है कि फ्रेंक कई सालों से जिन्दा है और वो भी बीना बोडी में कोई सेंजिस के कहानी फिर से प्रेजन में आता है जहां सब लोग फ्रेंक को इन सब सीजों के बारे में समझाने को कहता है तो फ्रेंक कहता है कि शुरुत में जब भगवान ने स्वर्क और धर्ती को बनाय था तब धर्ती पे सिफ अंधिरा था पर साथ में सैतान भी था उन सैटमों के पास साफ शाविया थी जिससे एक सरकल बनता है जिससे कोस्मोस की बनता है, जिससे पुरे ब्रहमान में सैटम का कबजा होता, पर फगवान ने सैटम को रोखा, रोस्ति होने डिया और उन शावियों को फैला दिया इनिविर्स के अलग-अलग जगह पे। सेतानों को से सावी मिल गया अब एक और चावी चाहिए और सेतान को पता चल गया है कि एक चावी धरती पर है फिर फगवान ने उस सावी के अंडर जिजस का खुन भर दिया जिस से से सेतानों को सावी से दूर रख सके फिर एक सोर के हाथ वो चावी लग गया जिसका नाम थ सिरक फिर वो चाबी किसी और इंसान के पास गया फिर किसी और फिर लास्ट में अब फ्रेंग के पास है फ्रेंग कहता है कि अगर स्टानों को ये आखरी शाबी मिल गया तो वो फिर से अंधरा ले आएगा पूरे धर्ती पे ये सब सुनके रोज फ्रेंग से माफी मागने का नातक करता है और वो फ्रेंग से वो चाबी चोरी कर लेता है कलक्तर को डेने के लिए क्योंकि वो काफी सेलफिस होता है तब ही उन्हें पता चलता ही कि देनी उनके साथ नहीं है तो सब देनी को धुनने लगते हैं जेरिली ने एक कमरे में जाती है देनी को धुनने जहां उस असके बादर एरिन विली को दजनी को लेकर फ्रेंक के पास आने को कहता है। फिर विली और देनी एक कमरे में जाते हैं फ्रेंक को धुनते हुए तभी विली को कई सारे Naked Party Girls दिखा देता हैं और कलक्तर एक बार ते अंदर बना हुआ होता है। और विली को बहुत मज़ा आता है। यानि कि कलक्तर ने विली को पॉजस कर लिया है। डूसरी तरफ एरेन और बॉब को एक बॉक्स मिलता है जहां कई सरे लेटर्स होते हैं यहां तक कि एरेन और बॉब की भी क्योंकि ये दोनों एक डूसे से प्यार करते हैं और ये सब काम विली ने किया था बॉक्स में उन्हें कुछ गंस मिलता है पर गोली नहीं होता है और साथ में कुछ हैंड ग्रेनेट भी यानि की पोस्ट ओफिस बालों ने जो इलजम लगा था विली के ओपर बो सब सच था इससे ये पता चलता है कि विली एक साइको था फिर वहां कलक्टर इरिन के पास भी जाता है एक खाने का प्लेट में इरिन का कता हुआ हाथ लेकर पर इरिन उसकी बहकावे में नहीं आती है दूसरी तरह फ्रेंग और जेरिन देनी और विली को धुंटे हुए उस कमरे में पहुच जाता है जहां विली जो की अब सैतान में बदल चुका है वो फ्रेंग के ओपर हमला कर देता है और फिर फ्रेंग का गला पकर कर उसे उता देता है जेरिलिन मदद करने की कोशिस करती है पर विली उसे मार कर गिरा देता है फिर फ्रेंग को पिछे दिवार पे एक ब्लेट मिलता है जिससे वो विली का सर उरा देता है पर फिर भी वो जिंदा होता है और अब भी वो फ्रेंग के पर हमला कर रहा होता है तो फ्रेंक डेनी को विली के आखों को उराने को कहता है तो डेनी विली की सर को उठा कर दो नुकिली सीस पर उसकी आखों को फोर देता है जिससे विली मर जाता है इसके बाद दुसरी तरफ रोस कलक्तर के साथ दिल करता है कि अगर वो चाबी उसे दे देगा तो उसे रोस को जाने देना होगा कलक्तर हा कहता है और फिर उसे रोस चाबी दे देता है पर फिर कलक्तर रोस को कहता है कि उसने जुट का था और ये कहते ही सारा सेतानी क्रेसरस आकर रोस को मार जालता है रोज की सीखे सुनकर फ्रेंग को पता चल जाता है फिर जब कलक्टर उपर आ रहा होता है सब को मारने तो फ्रेंग एक तीर मारता है कलक्टर के आखो पे और वो नीचे गिर जाता है और फिर फ्रेंग कलक्टर का बॉक्स जिसके अंदर चाबी है उसे उठा लेता है पर बाकी सारे शेतान उन्हें मारने आते हैं तो एरिन अपने सरीर पे सारे ग्रेनस पहन लेती है जो उसे मिली थी उस बॉक्स पे और फिर बॉब भी उसके साथ मारने को त्यार हो जाता है फिर फ्रेंक जेरी लिन और देनी एटिक पे चल जाते हैं और एरीन और बाब उन क्रेसस के साथ ब्लास्ट में मर जाते हैं फिर फ्रेंक चाबी से एक बून खून जेरी लिन की हाथ पे गिरा देता है जहां जेरी लिन खून को पास की खिरकी में लगा देती है जिससे वहाँ एक कबच बन जाता है इसके बद फ्रेंग जेरी लिन को बोचावी देता है ये कहकर कि अब इसे सम्हालने की बारी उसकी है क्योंकि बाकी साथ लोगों में से अब बस बोही एक लोटा जिंदा है और चावी पे भी साथ तरे बने हुए है फ्रेंग को पता होता है कि अब चावी को सम्हालने की बार करता है और देनी की एक लंबी जीब निकार आता है जिससे वो फ्रेंग की सीने में सेथ करने लगता है तब ही उस कॉमिक बुक में दिखा जाता है जहां कॉमिक के अंदर भी यही सब हो रहा होता है जेरी लिन किसी भी तरह से देनी को खिर्गी से गिरा देती है जहां देनी ब्लास्ट हो जाता है उस चुरुक से कबस में लग कर इसके बद फ्रेंग अपने सीने से बहता खुन उस सावी के अंदर फर देता है और जेरी लिन्ड की हाथ पे थमा देता है जहां उसे भी फिजन आती है और उसकी भी हाथ पे वो साथ तरे बन जाता है जो की एक साथ इख फ्रेंग मर जाता है इसके बद कलेक्टर वहां पहुच जाता है जहां जेरी लिन्ड की पुरी सरीर में खुन लगा हुआ होता है फिर वो उससे चावी लेनी की कोशिश करता है पर उसकी हाथ जलता है क्यूंकि जेरी लिन्ड ने अपनी बोड़ी पे फ्रेंग का खुन मुँ में ले लेती है फिर कलेक्टर जेरी लिन्ड को माने ही वाला होता है तब है जेरी लिन्ड उसके चेहरे पर अपनी मुँ में लिया खुन ठूक देती है जिससे कलक्तर का पुरा सरीर जल जाता है और वो वही बलस्ट हो जाता है इसके बाद जेरेलिन फिर से चावी को फ्रेंग की खुन से भर देती है और फिर वो बस पकर कर इस जगे से चली जाती है पर बस की दरवाजे पे वो खुन की एक बून गिरा देती है फिर बस एक जगा रुकता है जहाँ एक आदमी बस का वेट करा होता है उस कर्क्तर की तरह सेम कपरे पहने हुए हाथ में एक बीफ केस के साथ पर वो बस पे नहीं चरता ये कह कर की वो दुसरा बस पकल लेगा ऐसा क्यों आप लोग जानते हैं यानि की अब ये है नया करक्तर जिसे सैतान ने फेजा है और ये मुवी यही एंट हो जाता है अब जल्दी से बात करते हैं कहानी की क्लेरिफिकिशन की जो सावी फ्रेंक के पास था वो आखरी सावी है जो सैतानों की हाथ नहीं लगा है क्योंकि पुरी इनिवर्स पे कंट्रूल पाने के लिए सैतानों को साथ चावी लगेगा जिस से एक सर्कल बनेगा और तब सैतानों के पास पूरे ब्रह्मान को कपज़र करने की ताकत हासिल होगी और फिर सैतान दुबारा से धर्ती पे अंधरा ले आएगा और जब भी कोई चावी को किसी दूसरे को देता है तो पहले वाला चावी का रखशक उसमें अपना खुन भर देता है ताकि जिसका खुन भरा रहे और जब भी चावी की रखवाले का आंत पास आता है तो हाथ में बने तारे एक साथ जुनने लगते हैं इसलिए फ्रेंक को पता चल गया था कि अगला रखवाला जेरिलिन है क्योंकि फ्रेंक के हाथ में बना हुआ तारा जुनने लगा था जब वो हाउस में रहने आया था और कलक्तर ने सबको पॉजस उनकी पसंदितस चीश से ललसा कर की जैसे देनी को कॉमिक बुक से क्योंकि उसे कॉमिक बुक परना काफी ज़़दा पसंद था विली को सराप और पार्टी से क्योंकि वो हर बक सराप पीता रहता था और कॉडिला को उसकी खुबसूरती से प्यार था बाकी ज़्यादा कुछ एतना कन्फूजिक नहीं है इस मूवी के कहानी में तो यह था तेल्स फांडर की देमान नाइट मूवी का एक्स्प्रेनेशन उम्मीद करता हो कि आपको पसंद आया होगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगर कोई फीडियो पसंद आया है तो इस फीडियो को लाइक, शेयर और सेनल को सब्सक्राइब किजे ताकि आपको आगे भी ऐसे ही इंटरस्टिंग मूवी की एक्स्प्रेनेशन मिलती रहें